Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज संडे और संडे को घर के इतने सारे काम हो जाते हैं कि लगता है कुछ ऐसा बना ले जो कम टाइम में ढेर सारा बन जाए ताकि टाइम बच जाए। तो आज मैं आपको साबूदाना की खिचड़ी बनाने की कुछ टिप्स और ट्रिप्स बताती हूँ, क्योंकि जब आप साबूदाना बनाते हैं तो ये तो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, जो कि दांतों में चिपकता है या बहुत ज़्यादा गीला हो जाता है। तो जब आप साबूदाना को भिगो के रखते हैं ना, तो आप ये प्रोसेस तो रात में ही कर लीजिए और उसको एक दो बार पानी में वॉश करने के बाद उसमें उतना पानी ऐड करना, लगभग आधा गिलास की जितना कि पानी में हल्का सा डूब जाए। जब सुबह देखेंगे ना तो बिल्कुल इसी तरीके से सूखा सा और बिल्कुल सॉफ्ट सा रहता है। और यहीं मैंने आलू कट करके रखा है इस तरीके से। अगर आपके पास बॉईल की हुई आलू है तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। और एक टमाटर भी लिया है। एक मोटे तले की मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में पहले मूंगफली डाल के उसको हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं बिना तेल वगैरह ऐड किए। और जैसे ये हल्का सा भुन जाता है ना, इसके छिलके अलग होने लगते हैं, तो उसको एक बर्तन में निकाल के ठंडा कर लेना है और फिर इसको हल्का सा दरदरा सा कूट लेना है, जिससे इसका छिलका भी अलग हो जाए और हल्का सा दरदरा सा हो जाए। आप चाहो ना तो इसका पाउडर भी बना के ऐड कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से मैं बना रही हूँ ये बहुत टेस्टी भी लगता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो अब इसी कढ़ाई में मैंने तेल ऐड किया, तो मैंने यहाँ रिफाइंड तेल ऐड किया है, रिफाइंड ऑयल। और जैसे ही गर्म हो जाता है ना तो इसी में थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे, करी पत्ता ऐड करेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करना है। इनको हल्का सा सौटे कर लेना है, हल्का सा पकाना है। और फिर इसी के बाद ये कटी हुई आलू ऐड कर देना है। अगर बॉईल की हुई आलू है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर बॉईल की हुई आलू नहीं है ना तो आप कच्ची आलू से भी बहुत टेस्टी बना सकते हैं। तो बॉईल करने की झंझट ही ख़त्म हो जाती है। हल्का सा नमक ऐड किया है और आलू को ना हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे, जिससे अच्छे से पक भी जाते हैं। मैं इसको एक मिनट के लिए कवर कर देती हूँ और एक मिनट बाद आप चेक करिएगा, ये देखिए आलू का कलर भी चेंज हो गया, आलू अच्छे से पक भी गई हैं। तो वैसे ये बहुत टेस्टी लगती हैं आलू, नमक भी ऐड है इसमें। और इसी में एक कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। अब इनको मिक्स करना है, पकाना नहीं है ज़्यादा। और अब इसी में ना ये साबूदाना ऐड कर देंगे। तो अगर आप इस तरीके से साबूदाना की खिचड़ी बनाते हैं तो बहुत खिली खिली भी बनती है, बहुत सॉफ्ट भी होती है। और इसी में नमक स्वाद अनुसार ऐड करना है और इसी के साथ एक चम्मच शक्कर ज़रूर ऐड करिएगा, इससे बहुत देर तक सॉफ्टनेस रहती है, बहुत सॉफ्ट हो जाता है। ये आप इस तरीके से अगर नहीं बनाते हैं तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और अब इन सारी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके लगभग एक से दो मिनट तक इसको इसी तरीके से मीडियम टू हाई फ्लेम में इसको कंटिन्यू स्टर करना है, पकाना है। और फिर इसको कवर करके साइड से रख देते हैं लगभग एक मिनट के लिए। और एक मिनट बाद आप चेक कर लीजिएगा, ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से बन के रेडी हो जाता है। और अब इसी में ऐड कर देंगे ये मूंगफली के दाने जो क्रश करके रखे थे और एक लेमन जूस ऐड कर देंगे इसमें, एक नींबू का रस। और ढेर सारी इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करेंगे। फटाफट इसको मिक्स करेंगे। ये जो नाश्ता है ना, पोहा से भी जल्दी बन जाता है और हेल्दी भी होता है, सबको फ़ायदा करता है। आप सुबह सुबह आप किसी को भी इसको नाश्ते में दे सकते हैं और बनाने में पाँच या सात मिनट में बन के रेडी हो जाता है।
दो मिनट आपको रात में इसको भिगोने में लगता है और पाँच से सात मिनट बनाने में, तो आठ दस मिनट में ये नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। तो ये देखिए टेस्टी भी बहुत लगता है, तो आप लोग भी ट्राई करिएगा। और जब बहुत सारा ढेर सारा घर में काम होता है ना, तो ये नाश्ता बहुत फटाफट बन जाता है। तो हम मिलते हैं नए वीडियो के साथ। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching friends video.